छत को ना फोड़ दिया गया है, उसके बाद इस दोबारा से बनेगा। अच्छा लग रहा है घर देखने में दोस्तों दूर से। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? हमें पता है आप लोग बहुत ही अच्छे हैं। तो घर में तो काम चल ही रहा है साथ साथ में भोजन भी ज़रूरी है। और ये देखिए, ये भैया सीमेंट लेके आ रहे हैं। ये देखिए देखिए, पहचान लीजिए। भैया सीमेंट लेके आ रहे हैं हैं, और हम भोजन की तैयारी में हैं, क्योंकि क्या भोजन बनाएँ। तो आज हम बनाएँगे गोभी आलू की सब्ज़ी और भात। मतलब ज़्यादा आइटम नहीं बनाऊँगी क्योंकि काम भी चारों तरफ़ हो रहा है। और ये जो पीछे देख रहे हैं ना, ये लाला जी कली लेके आए हैं। ये कुछ रखने के लिए सब्ज़ियाँ वब्जियाँ। देखिए, ये जो झोपड़ी है हमारा विला, वो विला में इसे सेट किए हैं। ये देख रहे हैं? ये देखिए दोस्तों, ये विला में सेट किए हैं। बड़ा खूबसूरत लग रहा है। कहीं से ले आए हैं, कहाँ से लाए हैं, आएँगे तो पूछूँगी मैं। तो कल टांग दिए थे, मैं आप लोगों को दिखा नहीं पाई थी क्योंकि रात हो गया था, अंधेरा हो गया था यहाँ पे। तो इसमें मूली और गाजर रख दिए हैं। हैं, एक और है, देखिए, एक और है, मैं आपको दिखाती हूँ किधर है वो। ये देखिए, एक एक ये है, ये देख रहे हैं? तो ये ना जूट से बनाया गया है, बहुत ही खूबसूरत देखने में लग रहा है, कारीगरी किया गया है। तो मैं अभी सुबह सुबह ना गोभी और आलू और मटर सब छील चुकी हूँ। लेकिन ना मैं जो गोभी काटी हूँ ना, वो जैसे कल मैं बनाई थी पराठे तो उसका फूल फूल कद्दूकस कर ली थी और जो डंठल डंठल बच जाता है पीछे का, उसका हम सब्ज़ी बना लेते हैं हम लोग। तो वही वाला ना काटी हूँ और एक हमारे बगीचे में फूल गोभी तैयार है, उसको काट लेती हूँ। तो चलिए हमारे साथ और हम उस फूल गोभी को काटेंगे और आप भी काटिएगा, ठीक है? तो दो फूल गोभी उगा था तो एक तो हम लोग खा गए हैं, आपको बिना दिखाए ही, और एक बचा है तो एक को दिखा देती हूँ मैं। यहाँ पे सभी मिस्त्री लोग आ गए हैं और पता नहीं कहीं गए हैं। ये जो मलबा रखा हुआ है ना, ये मलबा कहाँ जाएगा मैं आपको दिखाऊँगी। और लाला जी कहीं गए हैं, देखती हूँ कहाँ गए हैं। शायद लग रहा ना सामान आया हुआ है, वहीं गए हैं। ए बनी, क्या करता रू? फ़ोटो ले ले बड़ू भगवान जी के। अच्छा खेल सलाई के ह देखबू? हाँ सलाई के ह, फ़ोटो खेल है, हैं? अच्छा इधर है, इधर सामान आया हुआ है, देखिए। इधर चाची भी कुछ देख रही हैं।
ड्राइवर साहब के।
हाँ ड्राइवर साहब के भी ले लेते हैं। और लाला जी देखिए इधर है, क्या जाने क्या कर रहे हैं।
तो ये हाँ तो ये पेटारी हटा रहे हैं। हाँ तब जाके ये गाड़ी निकलेगी। अभी सब जगह ना खाली धान धान पेटारी पेटारी हुआ है। उतर गई बाकी बाबी। हाँ। है जो गिरा हम लोग। हम्म। तो चलते हैं दोस्तों हम बगीचे में अपने, क्योंकि हमारा ड्यूटी है खाना बनाना और उसके बाद बहुत सारा काम है आज का दिन। मैं क्या बताऊँ, आज के दिन ना छत बनेगा, छत को ना फोड़ दिया गया है, उसके बाद इस दोबारा से बनेगा तो छत बनने वाला है। बनी खेलतारू खाना खैलू हो? का खैलू हो? मिठाई खैलू हो? किन के? अच्छा ठंडा लागता नु? बड़ी ठंडा लागता। धूप में बैठ जा। दादी कहाँ गली हो? मेला गली दादी। अच्छा मम्मी घरे बाड़ी। अच्छा देखिए छोटी बच्ची है, बहुत बात करती है मेरे से और बहुत अच्छा लग रहा है घर देखने में दोस्तों दूर से। ये देख रहे हैं, ये जो देख रहे हैं ना, ये हमारा ही घर का लुक है देखिए। और पहले का लुक में अभी का लुक में आप लोगों को तो क्या बताऊं, मैं खुद ही देख लीजिए। और मैं बहुत खुश हूँ दोस्तों, और इसके लिए तो मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगी आप लोगों के लिए, वजह से ही हो रहा है ये सब, नहीं तो कुछ नहीं हो पाता। भरत लो अब। तो इधर देखिए यहाँ पे बाबूजी बैठे हैं, सब देख रहे हैं कौन कौन क्या काम कर रहा है, पूछ रहे हैं कि दो मिस्त्री उधर हैं क्या कर रहे हैं। देखिए का करता नहीं लो जी बाबूजी कहता नहीं कि अभी तक तो खोआ डालत नहीं खेलो, का करता लो लो बाबूजी कहता नहीं हमारे। हाँ, हम कहनी सीढ़ी अभी उन्हें कोड़ा नहीं लो। तो यहाँ पे ना बगीचे में हमारा देखिए दोस्तों ये क्या हाल हो गया है, ये देख रहे हैं चारों तरफ मिट्टी मिट्टी हो गया है। यहाँ पे एक गड्ढा खुदवाई हूँ, जो कि गड्ढा क्यों खुदवाई हूँ आपको अभी तुरंत पता चलेगा। हाँ, और यहाँ पे बैगन खूब सारे उगे थे हमारे, लेकिन बैगन दब गया है, इसको बचाना पड़ेगा मेरे को, क्योंकि ये बैगन बहुत ही अच्छा था। और यहाँ पे जैसे ही उतरेंगे तो देखिए हमारा गोभी कितना बढ़िया हुआ है, देख रहे हैं दोस्तों। ये देखिए, ये मतलब कोई खाद वगैरह कुछ नहीं है इसमें, प्योर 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 ऑर्गेनिक है। और बैगन भी बहुत सारा फल पकड़ा है। कोनो तूर ले गइल करे बैगन हमार तो काल ढेर लौकत रहुए जी, उहे तो हमरा लागता काले ढेर लौकत रहुए, ये बेरा कहाँ गायब हो गई। हाँ तो यहाँ पे दोस्तों बैगन कल खूब सारा लगा हुआ था, आज मेरे को दिखाई नहीं दे रहा, जो बहुत कम दिखाई दे रहा, और समझ में नहीं आ रहा कि जमीन खा गई कि आसमान खा गया। तो ये फिलहाल मैं इस गोभी को काट लेती हूँ, काट कर ली हूँ, काटने के लिए मेरे पास कोई जुगाड़ नहीं है अभी, क्योंकि कैमरा मैन भी बनी हूँ, तो मैं क्या करती हूँ उखाड़ लेती हूँ। <laughs> ये देखिए, मतलब ना ये जो अपना लगाया हुआ सामान होता है ना, उसका उखाड़ने का मजा ही कुछ और है, बड़ा मजा आता है। तो जो मिस्त्री लोग काम कर रहे हैं ना, वो बोल रहे हैं कि अभी और बढ़ता, तो मैं बोली कि <laughs> अभी इसका सब्जी बना के खा जाऊंगी। <laughs> तो देखिए दोस्तों गोभी ले ली हूँ, ये देख रहे हैं, और चलती हूँ बनाने। ये देख रहे हैं फ्रेश गोभी। तो मोबाइल एक हाथ में पकड़ी हूँ और एक हाथ में लेके जा रही हूँ। और इधर ना मैं सब्जी काट के ऑलरेडी पहले से रख चुकी हूँ, जो कि मैं आपको बताई थी। ये देख रहे हैं, ये देखिए कैसे करूँ, बैक कैमरा करूँ क्या, देखिए तो इसी में मैं मिला के बनाऊँगी। तो गोभी ले ली हूँ और गोभी को काट लेती हूँ, फिर बना लेती हूँ और बनाने के बाद खाऊँगी तब, ठीक है? तो दोस्तों कैमरा मैन नहीं है तो बहुत दिक्कत हो रहा है मेरे को, क्या बोलूँ? कोई काम करती हूँ तो अपने से ललित हैं तो ललित बाबू को अपने काम से फुर्सत नहीं है। अपना ब्लॉग मैं खुद ही कैसे कैसे करके बना ले रही हूँ, क्या करूँ? अब जब तक बच्चे नहीं है तब तक काम चलाना ही पड़ेगा, है कि नहीं? तो बस ऐसी कट जा रहा है पूरे दिन पूरे रात दोस्तों। अभी आज ना बहुत काम है। छः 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 सात मिस्त्री उधर लगे हैं छत पे, दो इधर, सात आठ नौ नौ मिस्त्री आज लगे हैं। तो मतलब छः छः तो, तो बहुत दिन रहे हैं, आठ भी रहे हैं, लेकिन आज नौ है क्योंकि छत का पूरा लिंटर डालना है। बीच वाला छत का वो तोड़ दिए हैं, तोड़ के निकाल दिए हैं क्योंकि चूता था, बहुत बहुत चूता था। तो उसी में से जो मलबा निकला है ना, उसका हम वेस्टेज जो है वो कहाँ हम उसका यूज कर रहे हैं वो आपको मैं दिखाऊँगी। तो चलती हूँ दोस्तों, नहीं तो बातें करने लगूंगी तो बातें ख़त्म नहीं होगा आप लोगों से। मेरे को तो लगता है ना कि आप लोग हमारे साथ ही बैठे हो और मैं बातें कर रही, इसीलिए बातें कभी ख़त्म नहीं होने वाली है। ज़िंदगी इसी का नाम है। देख रहे हैं, शूट करती हूँ तो उंगली आ जाता है बीच में। ये जो उंगली है ना मेरा, पता नहीं आदतें नहीं है वीडियो शूट करने का, भागना रे। तो लो फोन गिर गई। तो बच्चा लोगों को तो मैं थी फोन की थी, लगातार रोज शाम को कर लेती हूँ क्योंकि मन नहीं लगता है। और आप लोग दोस्तों इतना प्यार करते हैं हमारे बच्चों से और हमसे, बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोग बिल्कुल सही बोल रहे थे, हमारे तीनों बच्चे बहुत प्यार करते हैं हमसे, हमको पता है, लेकिन वो कैसी ऐसी बोल देती हूँ। लेकिन देखिएगा कल ना बोलूँगी ना, अब लक्की मेरे पास फ़ोन ज़्यादा नहीं कर रहा है, लक्की को बोलूँगी कि तुम मेरे से प्यार नहीं करते हो, तब देखिएगा क्या रिप्लाई आता है लक्की का। ठीक है, अगर ललित को बोल देती हूँ ना कि तुम मेरे से प्यार नहीं करते हो तो बहुत मतलब वो बोलता है कि हाँ हम करते हैं प्यार, हैं। और यही बात लक्की को बोलूँगी तो देखिएगा क्या होता है। बिल्कुल आप लोग सही बोल रहे हैं, बच्चे चाहे तीन हो, चार हो, छः हो, लेकिन माँ जो है सबके साथ बराबरी प्यार करती है। लेकिन ऐसा होता है कि कोई कोई बच्चों के साथ ना ज्यादा माँ प्यार करती है। का जी कोई कोई बच्चा के ज्यादा माई प्यार करे ला लोनू है। तो देखिए ये मिस्त्री का भी मानना है कि मतलब कोई कोई ना बच्चों को मम्मी ना ज्यादा प्यार करती है मतलब, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है, हाँ। सबके साथ बराबर ही होता है। लेकिन ये बात तो है, गांव में भी ये चीज है, किसी बच्चों के साथ मम्मियाँ ज्यादा प्यार करती है, किसी के साथ नहीं। लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं है, लेकिन मैं भी थोड़ा गांव के ही हूँ ना, तो थोड़ा बहुत चला लेती हूँ अपना। <laughs> तो इसी बहाने मैं देख देख भी लेती हूँ कौन ज़्यादा प्यार करता है मेरे से। तो जितने भी हमारे दोस्त कमेंट किए हैं, बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, सारा कमेंट पढ़ी हूँ और आप लोग हमें समझाते हैं, उसके लिए thank you दिल से। क्योंकि कुछ भी गलती जो मैं अगर मैं कर रही हूँ तो आप लोग बताने के लिए हो, ये जान के मेरे को बहुत खुशी होती है। तो बिल्कुल जितनी भी मम्मी आए सारे बच्चों से बराबर प्यार करें, ये तो आप लोगों को पता है। अब बहुत से दोस्त बोल रहे थे ना अनीता जी मजाक कर रही है, तो बिल्कुल राइट, आप लोग बिल्कुल सही समझे हैं।
कोई बेटा मेरा ज़्यादा प्यार नहीं करता, कोई कम नहीं करता, सब बराबर ही करते हैं। हाँ, लेकिन हाँ ये बात है कि कोई ज़्यादा आपका केयरिंग करेगा। केयरिंग यानी देखभाल, आपको कुछ होना, आपको क्या चाहिए, आप कोई कम करेगा। कोई कम क्यों करेगा उसका भी रीजन है। वो अपने काम में इतना व्यस्त है, उसके पास टाइम नहीं है तो कम करेगा, समझे? और लेकिन लोगों को लगता है क्या, लोगों को लगता है कि मेरा जो छोटा बेटा है ना वो बहुत प्यार करता है, बड़ा वाला तो काम ही में परेशान रहता है, उसके पास तो टाइम ही नहीं है, तो क्या करे बेचारा, उसके पास भी तो वो मजबूरी है कि इतना सारा काम है, उसका टेंशन है माथा पे, तो सब पूरा टाइम आप ही को दे देगा तो कैसे होगा। तो माँ को समझना पड़ेगा। तो मैं इसीलिए अपने मैं देखी कि आप लोगों का रिप्लाई क्या आता है। <laughs> तो बहुत से दोस्त मेरा कमेंट से सहमत है और बहुत से लोग बोले कि हाँ छोटा बेटा ज़्यादा प्यार करता है मम्मी को, केयरिंग करता है। कुछ कुछ इंग्लिश में है वर्ड जो मैं समझ नहीं पाई हूँ अभी, सम, किसी दिन मैं ललित से पढ़वा के समझ लूँगी। लेकिन बच्चे तो सभी प्यारे हैं, आप लोगों को पता ही है। तो भैया लोग देखिए लग चुके हैं काम पे, अब मैं भी अपने काम पे लग जाती हूँ क्योंकि हमारे पास भी टाइम नहीं है दोस्तों। हैं तो बहुत बहुत दिल से thank you thank you thank you दोस्तों। और ये ब्लॉगिंग कर रही हूँ मैं अपने आप खुद से, कैसा लग रहा है ये भी बताइएगा प्लीज, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। और कुछ भी गलती करूँ ना तो याद दिलाइएगा, हम कान पकड़ेंगे, ठीक है। <laughs> तो दोस्तों चलती हूँ, नहीं तो ये छोटा दिमाग आप लोगों से बातें ही करते रह जाएगा और काम कुछ नहीं होगा। है, काम कुछ नहीं होगा मतलब कि खाना बनाना है, उसके बाद बहुत सारा काम है। आज मेरे को ना एक रेसिपी भी शूट करना है, रोल, समझे, भेज रोल का हमें रेसिपी शूट करना है। उसके लिए सामान लाला जी लेके आ गए हैं, अगर नहीं बनाऊंगी तो सूख जाएगा तो चिल्लाएंगे। आवत नहीं आवत नहीं करूँ।
हो गई मोड़ लो भाई।
तो आज देखिए ये सुबह सुबह ना ये जो छत ये था जो चूता था हम लोगों का छत, उसको ना दोबारा से जीरा गिट्टी देकर प्लास्टर किया जाएगा कि चूहे ना। तो आज हो रहा है छत, देखिए छत दोबारा से हो रहा है फोड़ के, क्योंकि छत चूता था पहले बहुत, छत नहीं हुआ था सही से इसलिए चूता था। अब अब नया जो छत हो रहा है ना वो भी देख लेते हैं कि चूता है कि नहीं, क्योंकि मिस्त्री जो लगे हैं, हाँ मिस्त्री सब ताबड़तोड़ काम करने में लगे हुए हैं। हाँ बना लेता नहीं कि मुँह करी लो ना। हाँ हाँ कि हम ना रहनी, हम ना रहनी, ना कहे, कोई ना कहे। तो छत का ना मतलब हमको ऐसा छत चाहिए कि पानी एकदम फटाक से कर निकल जाए, सर से कर, झाड़ू ना मारना पड़े। तो गारंटी के साथ हम छत बनवा रहे हैं। हाँ।
झाड़ू मारना पड़ेगा।
इधर इधर में हमारी देवरानी उरानी है जो खूब हंस रही हैं। तो यहाँ पे देखिए आने जाने का रास्ता नहीं था, इसलिए हमको यहाँ पे ग्रिल लगाना पड़ा। तो ये जाएगा ज़मीन में, ये जो लोहा का सीट दिख रहा है ना, ये ज़मीन में चला जाएगा। ये जो ये पार्टीशन लग रहा है ना दोस्तों, इसलिए लगाया गया कि ये वॉशरूम में जाने के लिए बिल्कुल जगह नहीं हो रहा था। यहाँ पे बहुत ही पतला स्पेस था, इसीलिए। और उसके बाद इसको देख के ढाला जाएगा इस तरीके से। तो आज दोस्तों यही सब काम करवाने के चक्कर में मैं कुछ भी काम नहीं की हूँ। मैं चाहती हूँ कि छत जो बने ना बिल्कुल स्लोप में बने और बढ़िया से बारिश का पानी निकल जाए। आ, पहले जैसा नहीं कि पहले जैसा तो ऐसा छत बन गया था कि पूरा छत खराब हो गया था और पानी खूब टपकता था। तो इसीलिए हमको छत को दोबारा से खुलवा के फिर से उसको लिंटर करवाना पड़ा। तो इधर ललित अभी काम ही कर रहे हैं अपना। हम
सुबह से मैं इस वीडियो को तीन बार एडिट कर चुका हूँ और अभी दो बार कैंसिल हो चुका है तीसरी बार है।
क्यों?
है आलू का पराठा मम्मी का चैनल का अनीता जी का।
क्यों?
पता नहीं क्या हो जा रहा है बार बार सॉफ्टवेयर क्रैश हो जा रहा है।
देखें सुबह से तीन बार वीडियो एडिट हो गया है दोस्तों और ये अभी चैनल पर जा नहीं पाया है पता नहीं कैसे उड़ जा रहा है। ये भी सब लफड़ा है।
ये आलू का पराठे को इस बार थर्टी परसेंट हुआ है।
मैं नहीं जानती थर्टी फटी हो जाना चाहिए अपलोड मेरा। हाँ तो दोस्तों आज का ये जो ब्लॉग था कैसा लगा बताइएगा। और आज शाम तक मैं बिज़ी रहूँ बहुत बिज़ी रहूँगी बहुत। तो फिर मिलती हूँ।